दोस्तों इन्फिनिक्स लॉन्च कर दिया Infinix Note 7 phone को इंडिया में। तो आज मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूँ Infinix Note 7 और Poco M2 phone का बारे में। ये दोनों फ़ोन का फुल स्पेसिफिकेशन डिटेल्स कंपैरिजन करने वाला हूँ। इन दोनों फ़ोन में से कौन सा फ़ोन बेहतर है और क्या अंतर है दोनों फ़ोन का स्पेसिफिकेशन में, अगर आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं ये दोनों फ़ोन का स्पेसिफिकेशन में क्या अंतर है। तो पहले यहाँ पे डिस्प्ले से शुरू करते हैं। Poco M2 phone में डिस्प्ले साइज दिया गया है 6.53 इंच का full HD plus IPS LCD display दिया गया और इसमें एक डॉट नॉच दिया गया या फिर वाटर ड्रॉप नॉच भी बोल सकते हैं। एस्पेक्ट रेशियो का बात करें तो 19.59 एस्पेक्ट रेशियो दिया गया। स्क्रीन टू बॉडी रेशियो का बात करें तो 89% स्क्रीन टू बॉडी रेशियो देखने को मिल जाता है और इसमें गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन भी दिया गया, गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन दिया गया है। और यहाँ पे बात करें तो Infinix Note 7 phone, इसमें डिस्प्ले साइज़ काफ़ी बड़ा दिया गया है, 6.95 इंच का full HD plus IPS LCD display दिया गया है। इसमें फुल HD display देखने को नहीं मिलता है, HD plus display दिया गया है। इसमें नॉच देखने को नहीं मिलता है, छोटा सा एक पंच होल दिया गया है। एस्पेक्ट रेशियो का बात करें तो 20.59 एस्पेक्ट रेशियो दिया गया है। स्क्रीन टू बॉडी रेशियो का बात करें तो 91.5% स्क्रीन टू बॉडी रेशियो देखने को मिल जाता है। और इसमें भी गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन दिया गया है, लेकिन कौन सा वर्जन यूज़ किया गया है ये नहीं बताया, तो मुझे जहाँ तक लगता है गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन दिया होगा। तो ये दोनों फ़ोन का डिस्प्ले में ज़्यादा कुछ अंतर नहीं है। Infinix Note 7 phone में डिस्प्ले साइज थोड़ा सा बड़ा दिया गया और इसमें नॉच देखने को नहीं मिलता है। और Poco M2 phone में इसमें फुल HD plus display मिल जाता है और इसमें आप लोगों को डिस्प्ले साइज थोड़ा सा छोटा देखने को मिलेगा और इसमें नॉच भी दिया गया है। और ये दोनों फ़ोन का कैमरा का बात करें तो Poco M2 phone में क्वाड रियर कैमरा दिया गया है, जो प्राइमरी सेंसर है 13 मेगापिक्सल का f2.2 aperture का साथ में दिया गया और जो सेकेंडरी कैमरा है 8 मेगापिक्सल का f2.2 aperture का साथ में अल्ट्रा वाइड एंगल दिया गया और जो थर्ड कैमरा है 5 मेगापिक्सल का f2.4 aperture का साथ में मैक्रो लेंस दिया गया और जो फोर्थ कैमरा है 2 मेगापिक्सल का f2.4 aperture का साथ में डेप्थ सेंसर के लिए दिया गया है। इसमें फुल HD video recording support मिल जाता है, LED flash दिया गया। और यहाँ पे बात करें तो Infinix Note 7 phone, इसमें भी क्वाड रियर कैमरा दिया गया जो प्राइमरी सेंसर है 48 मेगापिक्सल का f1.8 aperture का साथ में दिया गया और जो सेकेंडरी कैमरा है 2 मेगापिक्सल का f2.4 aperture का साथ में मैक्रो लेंस दिया गया और जो थर्ड कैमरा है 2 मेगापिक्सल का f2.4 aperture का साथ में डेप्थ सेंसर के लिए दिया गया और जो फोर्थ कैमरा है 2 मेगापिक्सल का f2.4 aperture का साथ में डेडिकेटेड कैमरा दिया गया है। इसमें 4K video recording support मिल जाता है, फुल HD video recording support मिल जाता है, क्वाड LED flash भी दिया गया। दोनों फ़ोन का सेल्फी कैमरा का बात करें तो Poco M2 phone में 8 मेगापिक्सल का f2.0 aperture का साथ में सेल्फी कैमरा दिया गया। और यहाँ पे बात करें तो Infinix Note 7 phone इसमें 16 मेगापिक्सल का f2.0 aperture का साथ में 5 होल सेल्फी कैमरा दिया गया है। दोनों फ़ोन का सेल्फी कैमरा में कोई LED flash नहीं दिया है, तो यहाँ पे कैमरा में बाजी मार लेता है Infinix Note 7 phone. इसका रियर कैमरा भी थोड़ा बेहतर देखने को मिलेगा और सेल्फी कैमरा भी थोड़ा बेहतर दिया गया है। दोनों फ़ोन का परफॉर्मेंस प्रोसेसर का बात करें तो दोनों फ़ोन में मीडियाटेक का प्रोसेसर दिया गया है। Poco M2 phone में MediaTek Helio G80 octa-core processor दिया गया है। इसका क्लॉक स्पीड है 2.0 गीगाहर्ट्ज़ क्लॉक स्पीड पर चलता है। GPU का बात करें तो माली G52 MC2 दिया गया है। यहाँ पे बात करें तो Infinix Note 7 phone इसमें भी मीडियाटेक का प्रोसेसर दिया गया है। MediaTek Helio G70 octa-core processor दिया गया है। इसका क्लॉक स्पीड है 2.0 गीगाहर्ट्ज़ क्लॉक स्पीड पर चलता है। GPU का बात करें तो माली G52 GPU दिया गया। दोनों प्रोसेसर का प्रोसेसर टेक्नोलॉजी का बात करें तो दोनों प्रोसेसर 12 नैनोमीटर पर आधारित है, 12 नैनोमीटर पर चलता है। तो परफॉर्मेंस में यहाँ पे बाजी मार लेता है Poco M2 phone. दोनों फ़ोन का OS user interface का बात करें तो Poco M2 phone में Android 10 out of the box देखने को मिल जाता है और साथ में MIUI 12 दिया गया। और यहाँ पे बात करें तो Infinix Note 7 phone इसमें भी Android 10 out of the box देखने को मिल जाता है और साथ में XOS 6.1 दिया गया है। दोनों फ़ोन का वारंट का बात करें तो Poco M2 phone दो वारंट पे आता है, 6 GB RAM 64 GB internal storage के साथ में बेस्ट वारंट आता है। जो हायर वारंट है 6 GB RAM 128 GB internal storage के साथ में आता है। और यहाँ पे बात करें तो Infinix Note 7 phone ये फ़ोन एक ही वारंट पे आता है, 4 GB RAM 64 GB internal storage के साथ में आता है। दोनों फ़ोन में मेमोरी कार्ड भी एक्सपेंडेबल कर सकते हैं। दोनों फ़ोन का बैटरी का बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम बैटरी दिया गया, 5000 mAh का बैटरी देखने को मिल जाता है। दोनों फ़ोन का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट का बात करें तो 18 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिल जाता है। दोनों फ़ोन का USB connector का बात करें तो Poco M2 phone में USB Type-C 2.0 दिया गया, इसमें Type-C देखने को मिल जाता है। Infinix Note 7 phone में इसमें माइक्रो USB 2.0 दिया गया। दोनों फ़ोन का ब्लूटूथ वर्जन का बात करें तो 5.0 ब्लूटूथ वर्जन दिया गया। दोनों फ़ोन का सिम सपोर्ट का बात करें तो दोनों फ़ोन में डुअल 4G SIM voltage देखने को मिल जाता है। दोनों फ़ोन में 3.5 mm ऑडियो जैक भी दिया गया। दोनों फ़ोन का सिक्योरिटी फीचर का बात करें तो Poco M2 phone में रियर माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया, बैक साइड में फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया। और यहाँ पे बात करें तो Infinix Note 7 phone इसमें साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया, साइड में जो पावर बटन है पावर बटन में फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है। दोनों फ़ोन का बिल्ड क्वालिटी डिज़ाइन का बात करें तो दोनों फ़ोन में काफ़ी अच्छा बढ़िया डिज़ाइन दिया गया, ग्लासिक फिनिशिंग के साथ दिया गया है। Poco M2 phone में गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन फ्रेम साइड में देखने को मिल जाता है और प्लास्टिक बैग दिया गया है, लेकिन ग्लासिक फिनिशिंग के साथ देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे बात करें तो Infinix Note 7 phone इसमें भी काफ़ी अच्छा बढ़िया डिज़ाइन दिया गया, ग्लासिक 3D curve back दिया गया है, लेकिन इसमें ग्लास देखने को नहीं मिलता, प्लास्टिक बैग दिया गया, ग्लासिक फिनिशिंग के साथ दिया गया है। फ्रेम साइड में गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन देखने को मिल जाता है। दोनों फ़ोन का प्राइस का बात करें तो Poco M2 phone का जो बेस्ट वारंट है 6 GB RAM 64 GB internal storage के साथ में आता है। इसका प्राइस है 10,999 रुपीज़ पर अवेलेबल है। और इसका जो हायर वारंट है 6 GB RAM 128 GB internal storage के साथ में आता है। इसका प्राइस है 12,499 रुपीज़ पर अवेलेबल है। और यहाँ पे बात करें तो Infinix Note 7 phone, ये फ़ोन एक ही वारंट पे आता है, 4 GB RAM 64 GB internal storage के साथ में। इसका प्राइस है 11,499 रुपीज़ पर अवेलेबल है। दोनों फ़ोन का अवेलेबिलिटी का बात करें तो दोनों फ़ोन फ्लिपकार्ट पर अवेलेबल है। Infinix Note 7 phone का जो फास्ट सेल होने वाला है 22 सितंबर को, इसका फास्ट सेल होने वाला है 22 सितंबर को फ्लिपकार्ट पर। तो बस तो यह था कुछ स्पेसिफिकेशन डिटेल्स Poco M2 और Infinix Note 7 phone का। आपको दोस्तों इन दोनों फ़ोन में से कौन सा फ़ोन बेहतर लगा और कौन सा फ़ोन आप परचेस करना चाहोगे आप नीचे कमेंट करके बता सकते हो। और ये दोनों फ़ोन का कन्फ्यूज़ का बात करें तो इन दोनों फ़ोन में से कौन सा फ़ोन बेहतर है। दोनों फ़ोन ऑलमोस्ट सेम स्पेसिफिकेशन के साथ आता है, ज़्यादा कुछ डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है। Infinix Note 7 phone में इसमें कुछ चीज़ बढ़िया दिया गया है, जैसे कि डिस्प्ले साइज़ काफ़ी बड़ा देखने को मिल जाता है। इसमें 5 होल दिया गया, लेकिन इसमें HD plus display देखने को मिल जाता है, फुल HD नहीं है डिस्प्ले। इसमें कैमरा दोनों साइड में बढ़िया देखने को मिल जाता है, सेल्फी कैमरा भी बढ़िया दिया गया, रियर कैमरा भी बढ़िया दिया गया है। ये दो चीज़ बढ़िया देखने को मिलता है। और यहाँ पे बात करें तो Poco M2 phone, इसमें भी दो तीन चीज़ बढ़िया दिया गया, जैसे कि डिस्प्ले में इसमें फुल HD plus display मिल जाता है, गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन भी दिया गया है। इसमें परफॉर्मेंस थोड़ा बेहतर देखने को मिलेगा, परफॉर्मेंस थोड़ा बढ़िया दिया गया। और इसमें 6 GB warrant देखने को मिल जाता है, 6 GB warrant आ जाता है 10-11,000 में। और यहाँ पे बात करें तो Infinix Note 7 phone, इसमें 4 GB warrant देखने को मिल जाता है 11,000 में, 11,500 में। तो मेरे ख्याल से यहाँ पे थोड़ा सा बेहतर रहेगा Poco M2 phone. इसमें फुल HD plus display मिल जाता है, परफॉर्मेंस बेहतर देखने को मिल जाता है, 6 GB RAM देखने को मिल जाता है और इसका प्राइस भी कम है अगर कंपेयर करें तो यहाँ पे Infinix Note 7 phone से 500 रुपीज़ कम प्राइस में मिल जाएगा Poco M2 phone. तो मेरे ख्याल से थोड़ा सा बेहतर है Poco M2 phone. अगर आपको बढ़िया डिस्प्ले चाहिए है, 5 होल चाहिए तो आप यहाँ पे जा सकते हैं Infinix Note 7 phone के तरफ। और बढ़िया थोड़ा सा कैमरा चाहिए तो आप जा सकते हैं यहाँ पे Infinix Note 7 phone के तरफ। तो इसमें आप लोगों को काफ़ी कुछ बढ़िया देखने को मिल जाता है और इसमें टाइप सी भी देखने को मिल जाता है Poco M2 phone में, और Infinix Note 7 phone में माइक्रो USB दिया गया है। तो बस दोस्तों वीडियो को यहाँ पे ख़त्म करता हूँ। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करके जाइए और हो सके तो अपना टेक्निकल Amir Uddin यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साइड पर जो बेल आइकन आएगा उस पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि जब भी मैं वीडियो डालूंगा आप लोगों को मिलता रहेगा। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हो तो फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो कर दीजिए ताकि वहाँ पे भी आप लोग ऐसे ही वीडियो मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को यहाँ पे खत्म करता हूँ, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।